मुझे रोजों में हम बहुत जादा बीजी हैं और अलहमदलिल्ला रोजी पर सबके बहुत अच्छे गुजर रहे हैं और इसके साथ साथ हम अपनी स्किन का बिल्कुल भी द्यान नहीं रख पा रहे हैं और पाने की जाहरा कमी के वजए से सारी बोडी ऐसे लगता है कि ड्राइनस सारी हो चुकी है इतनी ड्राइ हो चुकी है फेस की और जी इसके लिए एक हल है मेरे बास वो है जी और गैनिक का चारकुल स्क्रब है जो के बोडी स्क्रब है और ये हाथों पे पाउं पे और जहां ब्लैक्स पॉट्स बीविया लिया है सब्सक्राइब करना न्याब्स तरह श्राइब को यह जगा ब्लैक्न बाएभ रोग्सक्राइब रापोर्णी के बड़ा वेक्राइब नहीं अब तरह भी एक प्लीवर्ण बहुत सारे फ्लेवर हैं मैं इनका डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी और यह देखें ऐसे स्मूथ सी स्केन हो गई है वाइट वाइट सी स्केन हो गई है और पोर्स को ओपन पोर्स को यह बंद करता है और स्किन को बिल्कुल एक ब्राइट सा कर देता है तो सच में यह करने के लिए मैं इसका लिंक को है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी इसका अप्रिकोड भी है इसका स्काड़ बे कर सकते हैंना कमॉबायल न्स कि यह दिखित हैं परेजिए बड़ा अच्छा यह बालों की बहुत अच्छा और 34 डॉ ड्राहरी के लिए बहुत और सोनिया के बाल भी बहतर हो गए ना सूनिया अब जैसे यह आया है यह कहते बाजी यह तो सारा में लगाएं उड़ी चलो तुम ही लगा ले ना आप उक्सषद बुषते रहते हैं ना मैं सकीन के लिए क्या करती हूं मैं ऐसी बेदी करती हूं असलाम लेकुम कैसे हैं या आप सबाई हो पाप सब ठीक होंगे और अब जी मैं करी हूँ अफ़तारी की तैयारी और आप गाएंगे कि तीसरे रोजी की सहरी कहां पे है तो सहरी की मैं वीडियो बिल्कुल भी नहीं बना सकी मेरी थोड़ी सी तबीयत खरापती तो बस मैंने बिल्कुल भी नहीं उठा जा रहा था सर में शदीद किसम का पेन हो रहा था तो मैंने सहरी की वीडियो नहीं बनाई अब मैं अफ़तारी की वीडियो आप से शेयर करने लगी हूँ तो मैंने ये रोल्स निकाली है आज और मैंने पैटिस निकाली है इनको थोड़ा सा ओईल के साथ ब्रश करके इनको मैं ओवन में रखूंगी तो पैटिस को मैं रखने लगी ओवन में तो मैंने सोचा कि रोल्स को भी मैं ओवन में ही रख लेती हूँ तो अच्छे से हो जाएंगे healthy option है तो बस इसको मैं ओवन में रख लूँगे और ओवन की जगा भी देखे मैंने change कर ली है क्योंकि जहां पर instant pot आपको नजर आ रहा होगा यहां पर पहले मैंने रखा हुआ था तो मैंने जगा चेंज कर दिये जैसे setting चेंज की थी तो सारा चेंज हो गया यहां पर मैंने जो रोल्स पनाया थी उनको मैं जिप लॉक बैक में डाल के रख रहे हूँ हूँ और यहां बेजी मैंने फ्रूट्स निकाल ली हैं अच्छे रमजान में माशाला से इतनी बरकत हो जाती है और चीजें जो हैं वो खास वर पर मैंने यह देखा है कि फ्रूट्स जो है ना आम दिनों में जाया हो जाते हैं खाय भी नहीं जाते हैं लेकिन यह कि अफ़तारी के टाइम जब रोजा खोल रहे हुते हैं उसक्छार बनाने के लिए क्युक्ण के बगार तरोजा का कोई तसावर ही नहीं है हमारे गर में बलकि बहुत सारे गरहों में फृुट्ट्चार तो मस्ट है और यहां पर जी मेरे हस्पेंट भी आ चुके थे वो थोड़ी देर बाद आते रहते हैं मैं किचन में कड़ी हूँ ना तो आते रहते हैं क्या कर रही हो ना दी तो मैं बहुत जादा कोई खुल के बताती नहीं हूँ कि हमारा रिष्टा कैसा है और क्या है वो मेरी बहुत जादा केर करते हैं मैं उनकी बहुत जादा केर करती हूँ तो अलाग लाग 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 चुकर है तो जी यहां पर मैं दई बले भी बना रही हूँ और मैंने बूंदियां जो है वो आज सिरफ उनी के बना रही हूं बले मैंने नहीं आड़ किये दही डाली सबस धनिया सबस मेचे थोड़ी से डाल दी प्याज टमाटर बड़े अच्छे लगते हैं अपरी डाल दी और इमली की चट्नी जो है ना मैंने घर में बना की रखियो यह वो आड़ कर दी और मेरी बेटी भी बार-बार आ रही थी के ममा क्या बना रही है यहां पर चाट मसाला डाल दिया और मेरी बेटी के क्योंकि आज कल स्कूल भी खुले हुए है तो जब आती है तो बहुत ज़्यदा थकी होती है कोई हाल नहीं होता बचारी का तो आते ही सो जाती है नमास पढ़के तो यहां मैंने दई बले और मैंने बना लिये थे फ्रूट चाट बना ली थे और मैं साथ साथ चीजें जोना वो समेट लूँगी और साथ साथ सफाई भी मैं करती रहती हूं क्योंकि फिर बहुत ज़्यदा मैस हो जाता है और क्योंकि किचन बिलकु साथ है बैटने की करके रखा हुआ था बस उसका एक क्योब मैंने शर्बत में डाला थोड़ी दिर बाद ही वो घुल गया था और कोई टाइम नहीं लगता है बड़ी आसानी से हो जाता है और आज मैं टेबल पे लगा रही हूं जी अपनी अफतारी नीचे नहीं लगा रही मैंने इसलिए ट कि मुझे लाइट सी सरा की बैटरी वाली बड़ी पसंद है तो बस मैंने यहां पे दो तीन जला दी है सारी नहीं जलाएं और बस मैंने यहां पे बैट के भी तस्पी पड़ी थी तो वेट करी थी के रोल्स वगरा हो जाएं और यह देखें बड़े अच्छे से ओमन में हो कर देंद है में, पाहं कि बाइब यहां कि था पया, तो शाम अबस बच्चारे से मोझोड़े येजा है थाँ पहले हम्द लेला जी हमारी टेबल लग चुकी थी और पहले ऐसे लग रहा होता है कि पता नहीं कैसे चीज़ें बनाएंगे थका नोरी है दिल नहीं कर रहा लेकिन इतनी माशालोह से बरकत पढ़ जाती है हग चीज़ी इतनी ज़्यादा ज़्यादा हो जाती है माशालोह और मेरी हस्पेंड और मेरी बीटी बैटके दौा करे थे मैं बेटी को बता रही थी कि बैटा ये ये दौाएं करो और अल्ला से मांगो, कबूलियत की घड़ी होती है तो अल्ला से अपने लिए कुछ मांगो, घर इबालों के लिए ममा बाबा की लंबी उमर के लिए द्वाइं मांगो, तो मैं उसको सिखा रही थी अभी जा रही हूं मैं कुछ सामान लेने, क्योंकि मैंने कल एक जरूरी काम करना तो सिर्सले में मुझे थोड़ा सो सामान चाहिए तो बस मैं भी जारी हूं पानी पीके यह बहुर ठंड़ है सौन्या हाँ, गला खराब हो जाएगा तो बस मैं चलती हूं, गाड़ी स्टार्ट कर लिए मेरे हस्मेंट में जाइएएएएएँ तो ङाइफए़य कारे ह्विएए़ vozणेएभ और जी जैसे हम निकले तो बेटी की कॉल आ गई कि मम्मा मेरे लिए कुछ खाने को लेते हैं मुझे भूक लग रही है क्योंकि खाना नहीं खाया था और खाना आज हमने खाया भी नहीं है हमने यहीं सोचा कि सेरी में अब एक तफ़ा रोटी खा लेंगे तो बस यहां पर हम लोग हाडीज प्याए थे अभी में आ गई हूं समान लेकर अंडे ब्रेट खतम हो गए थे और भिसन लेकर आई हूं चीनी लेकर आई हूं बस अभी लेकर आई हूं अंडे जोना मारे गर में बहुत जादा इस्तमाल होते हैं वैसे भी डिफरेंट डिशिस बनाने में या इसे भी खाने में भी बड़े अच्छे लगते हैं तो बस संडे में लेकर आई हूं तो मैं अभी जो है ना थोड़ा सा रेस्ट करूंगे पर नमास पढ़नी है तो मैं आप से चाहूंगी यह पर इजाज़त तो मिलूंगे आप से इंशाल्ला नेक्स वीडियो में विस्टी बड़े